Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बना रहे हैं बेसन के लड्डू। तो बेसन के लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 2 कप बेसन ले लिया है, जिसे छान लिया है। और ये बेसन नॉर्मल बेसन से थोड़ा सा मोटा होता है। और 2 कप Desi ghee ले लिया है। कुछ Dry fruits ले लेंगे। मैंने यहाँ पर बादाम पिस्ता ले लिया है, जिनको बारीक चॉप किया है, और आधा चम्मच इलायची पाउडर और 2 कप पिसी हुई चीनी या फिर बूरा ले लेंगे। और यहाँ कढ़ाई को गैस पर रखकर <clears throat> घी डाल देंगे और इसमें बेसन डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ हमें गैस का फ्लेम लो रखना है और हम इसे गे-, लो फ्लेम पर ही भूनते रहेंगे। लगातार चलाते हुए भूनना है, इसी तरह से चलाते हुए भूनते रहेंगे जब तक कि इसमें से खुशबू ना आने लगे और थोड़ा सा कलर चेंज ना हो जाए। तो अब बेसन भुन गया है तो इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं और इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ठंडा होने के बाद इसमें हम सभी सामग्रियों को मिला लेंगे। तो यहाँ पर हम बूरा मिला लेते हैं और इलायची पाउडर और Dry fruits और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब तक मिक्स करते रहना है तब तक कि ये एक जैसा ना दिखने लगे। अब हम देखेंगे कि इससे लड्डू बन सकते हैं या नहीं। तो इसमें घी अच्छी तरह से मिल गया है और इससे लड्डू आराम से बन जाएँगे। तो अब हम अपने मनपसंद आकार में लड्डू बना सकते हैं। और इसी तरह से सारे मिक्सचर के लड्डू बना लेंगे। सभी लड्डुओं को इस तरह से बांध लेंगे और लड्डू रेडी हो गए। अब इनको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे। तो आपको ये र-, लड्डू की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। और यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो please like, share and subscribe my channel.